सो फ्रेंड्स बिल्कुल आप सभी लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं एमपी गवर्नमेंट में एक और रिक्रूटमेंट यहाँ पे आ चुका है। देखिए, भोपाल मध्य प्रदेश शासन की ये वैकेंसी आप लोगों के लिए यहाँ पे निकाली जा रही। चार जुलाई को ये जानकारी न्यूज़पेपर और साथ ही साथ ऑफिशियल वेबसाइट पे भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे दे दी गई। बिल्कुल देखिए, ऑफिशियल इसका भर्ती का क्रमांक भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराया जा रहा। इसमें दोस्तों वेरियस अलग अलग पोस्ट हैं और इनकी नियुक्ति के लिए इंटरव्यू इसमें आपका यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा। सबसे पहले आप सभी लोग ये जानें, ये जो वैकेंसी यहाँ पे जो रिलीज़ हुई, देखिए लिखा है मौलाना आज़ाद राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्था। तो दोस्तों MANIT Bhopal इनकी तरफ से रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया है और देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे इसमें कौन कौन सी पोस्ट है, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। और अभी मैं आपको वेबसाइट के थ्रू नोटिफिकेशन डाउनलोड करके भी आपको बताऊंगा, जिसमें क्वालिफिकेशन की जानकारी भी आपको इसमें मिल जाएगी। तो बिल्कुल वीडियो के अंत तक आप लोग यहाँ पे बने रहें, वीडियो को आखिर तक देखना। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे की वैकेंसी की जानकारी भी आगे आपको मिलती रहे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। चलिए शुरुआत करते हैं, अपडेट को बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो ये देखिए, इतने अलग अलग तरीके के पद हैं, इसमें नाइन अलग अलग तरीके की पोस्ट हैं। और देखिए लिखा हुआ है, हिंदी भाषा में सारी जानकारी है। अस्थायी संकाय पदों पर नियुक्ति हेतु वॉक इन इंटरव्यू निम्नलिखित विभागों केंद्रों में आयोजित किए जाएंगे। तो उसमें देखिए अलग अलग पोस्ट हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं। वस्तुकला योजना, जैविक विज्ञान अभियांत्रिकी, जनपद अभियांत्रिकी, रसायन शास्त्र, कंप्यूटर विज्ञान अभियांत्रिकी, विद्युतीय विद्युतीय अभियांत्रिकी, गणित, जैव सूचना विज्ञान, संगणक अनुप्रयोग, भौतिक शास्त्र, उत्पादन डिज़ाइन और स्मार्ट विनिर्माण में उत्कृष्टता केंद्र। तो देखिए हिंदी में आपको जो है थोड़ा यहाँ पे दिक्कत आ रही होगी समझने में। मैं आपको इंग्लिश का नोटिफिकेशन भी अभी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। इसमें इंटरव्यू को लेकर यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। तो सबसे पहले मैं वेबसाइट से नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप सभी लोग देखें, देखिए वही नोटिफिकेशन है, चार जुलाई को ये नोटिफिकेशन जारी हुआ। Maulana Azad national institute of technology Bhopal. तो एनआईटी कॉलेज जो है भोपाल का, इनकी तरफ से रिक्रूटमेंट है। अब देखिए इसमें इंटरव्यू के डेट, टाइमिंग और प्लेस। तो देखिए यहाँ पे नौ वही के वही पोस्ट हैं, लेकिन इंग्लिश में आप लोग यहाँ पे एक बार ज़रूर देखिएगा। आर्किटेक्चर प्लानिंग, तो आपका इंटरव्यू पंद्रह जुलाई को है नौ बजे, और नौ बजे आपको उपस्थित होना है। इसके बाद बायोलॉजिकल साइंस इंजीनियरिंग के अंतर्गत यहाँ पे वैकेंसी है, सोलह जुलाई को है, दो बजे आपको उपस्थित होना है। इसके बाद सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में आप जो है पंद्रह जुलाई को आपका नौ बजे इंटरव्यू है। इसके बाद केमिस्ट्री की फील्ड में जो है पंद्रह जुलाई को दो बजे आपका इंटरव्यू है। कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में सोलह जुलाई को नौ बजे इंटरव्यू रहेगा। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में सोलह जुलाई को नौ बजे आपका इंटरव्यू है। इसके बाद Mathematics, bio informatics, computer science, computer applications 16 जुलाई को दो बजे आपको इंटरव्यू में शामिल होना है। फिजिक्स फील्ड में देखिए 16 जुलाई को दो बजे और centre for excellence product design smart manufacturing, ठीक है, तो उसमें 15 जुलाई को दो बजे ये इंटरव्यू के अलग अलग डेट है। लेकिन जो इंटरव्यू का जगह है डिपार्टमेंट ऑफ कमेटी रूम, इस जगह पे आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। नीचे हम लोग यहाँ पे आएंगे तो देखिए जो यहाँ पे आर्किटेक्चर प्लानिंग वाली जो पोस्ट है इनमें यूजी और पीजी कोर्स होना ज़रूरी है और पीएचडी कैंडिडेट्स को प्रेफरेंस मिलेगी। इंजीनियरिंग वाली जितनी भी पोस्ट हैं ऊपर, ठीक है, उनमें आपको यूजी और पीजी कोर्स साथ में आपको चाहिए। पीएचडी कैंडिडेट्स भी आप लोग इसमें आप पे आवेदन करेंगे। इसके बाद जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन वाली जो यहाँ पे पोस्ट है मैथमेटिक्स के फील्ड में, तो मास्टर डिग्री चाहिए और पीएचडी भी इसमें आपको चाहिए। सैलरी देखिए पैंसठ हज़ार रुपये आपको मिलेगी पर मंथ बेसिस पे पीएचडी कैंडिडेट्स को और पचास हज़ार रुपये उनको मिलेगी तो पीएचडी सबमिटेड है या फिर नॉन पीएचडी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं। कॉन्ट्रैक्ट ग्यारह महीनों का रहेगा, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर यह वैकेंसी है जिसको आगे बढ़ाया भी जा सकता है। यहाँ पे लिखा है eligible candidates may submit their application and resume, ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म और रेज्यूम जो है सेल्फ अटेस्ट करके आपको head of the department in the institute, ठीक है, तो एचओडी के पास पंद्रह जुलाई तक आपका आवेदन पहुंच जाना चाहिए। तो इन्फॉर्मेशन जो भी थी बिल्कुल यहाँ पे ऑफिशियल है और ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है MANIT dot A C dot in. तो इसके करियर्स के सेक्शन में आप लोग यहाँ पे आएंगे, होम करियर्स में जाके तो नीचे आपको जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगा, लिखा हुआ है application for appointment of temporary faculty. तो टेम्परेरी फैकल्टी का ये रिक्रूटमेंट निकाला गया है, इसके लिए आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर दें। तो इन्फॉर्मेशन जो भी थी मैंने कवर की, जानकारी मिली तो वीडियो को लाइक करना। एमपी गवर्नमेंट की सभी वैकेंसीज की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। Thank you so much.